सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि ऑफिशियली अपडेट यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, नोटिफिकेशन जारी हो चुका है Nursing officer और ANM को लेकर परमानेंट डबल सीधी भर्ती यहाँ पर आ चुकी है। एक लाख पचास हजार आपका वेतन सैलरी यहाँ पर रहने वाला है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो सबसे बड़ी Vacancy आप मान सकते हो, Nursing officer और ANM का पूरा अपडेट आपको दिखाएंगे और फॉर्म भी स्टार्ट यहाँ पर हो चुके हैं। फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं ऑल इंडिया के कैंडिडेट, चाहे आप राजस्थान के हो, चाहे आप यूपी के हो, एमपी के हो, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, आप कहीं के भी हो, फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म स्टार्ट है। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं, नोटिफिकेशन को यहाँ पर रीड कर लेते हैं। जैसा कि नोटिफिकेशन में आप खुद देख पा रहे होंगे, सीनियर Nursing officer, ठीक है, सीनियर Nursing officer की पोस्ट आपके यहाँ पर रहने वाली है। और यहाँ पर आपका जो वेतन रहेगा, जो पे लेवल है, वो यहाँ पर लेवल एट के अकॉर्डिंग यानी कि फोर्टी सेवन थाउजेंड से एक लाख इक्यावन हजार प्लस रहने वाला है। एज लिमिट यहाँ पर ट्वेंटी वन से थर्टी फाइव रहने वाली है, आप खुद यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर इसमें एज का रिलैक्सेशन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, तो हंड्रेड परसेंट आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। अब यहाँ पर देखो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि बीएससी नर्सिंग वाले, पोस्ट बीएससी नर्सिंग वाले, जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर ANM की Vacancy, तो ANM की Vacancy की चर्चा हम इसके बाद में करने वाले हैं। अब यहाँ पर मेडिकल सोशल वर्कर की Vacancy भी रहने वाली है, हॉस्टल वार्डन की Vacancy रहने वाली है, कैशियर की रहने वाली है। ये पूरा pdf तो वैसे आपको पता है कि TELEGRAM CHANNEL पे मिल ही जाता है और उसका लिंक हमेशा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रहता है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये जॉब लोकेशन कहाँ पर रहेगा, फॉर्म कैसे भरना है, तो मैं बोल रहा हूँ ना कि फॉर्म तो स्टार्ट हो चुके हैं। ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये वाली, यहाँ पर आप देख सकते हो, क्योंकि ये जो Vacancy है ये आपके एम्स से रहने वाली है। ये देखिए एम्स की Vacancy है, फॉर्म स्टार्ट है। आप पाँच सितंबर दो हज़ार तेईस से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, चार अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक आराम से फिल कर सकते हो। फीस की बात करें तो यहाँ पर आप देख लो, application fees S C S T वालों का यहाँ पर बारह सौ रुपये और जनरल ओबीसी का पंद्रह सौ रुपये लगने वाला है। और ये एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जॉब लोकेशन आपका यहाँ पर रहने वाला है बिलासपुर, हिमाचल प्रदेश। तो ये एम्स की तरफ से निकाली गई है शानदार Vacancy. और जो दूसरी Vacancy है, चलो वो भी आप देख ही लो।
दूसरी Vacancy मिधानी की तरफ से रहने वाली है। यहाँ पर भी सीनियर Nursing officer और स्टाफ नर्स की पोस्ट है और लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है। अगर आपका कोई रिलेटिव है, फ्रेंड है तो उनको भी बता सकते हो कि लैब टेक्नीशियन की Vacancy भी निकली हुई है। सैलरी की बात करें तो सीनियर Nursing officer का thirty five thousand, staff nurse का थर्टी थाउजेंड और लैब टेक्नीशियन का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहने वाला है। और यहाँ पर यह भी सीधी भर्ती रहने वाली है, सिर्फ और सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू की डेट आप यहाँ पर देख सकते हो इक्कीस, बाईस, तेईस सितंबर रहने वाली है। मिधानी की जो प्राइमरी हेल्थ केयर से जो Vacancy निकली हुई है यहाँ पर। बाकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन ये पूरा यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अगर आपको सीनियर Nursing officer बनना है तो बीएस नर्सिंग आपका होना चाहिए। अगर आपको स्टाफ नर्स बनना है तो जीएनएम आपका होना चाहिए। अब ANM की Vacancy चर्चा हम बाद में करेंगे। लैब टेक्नीशियन का आप यहाँ पर देख सकते हो, ये पूरा अपडेट आपको सेंड कर दिया जाएगा कहाँ पर, TELEGRAM CHANNEL पे, लिंक उसका नीचे दे रखा है। तो इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे, पहले जो एम्स वाली Vacancy है उसको देख लेते हैं अच्छे से। सो यहाँ पर ये जो एम्स बिलासपुर हिमाचल प्रदेश की Vacancy है, इसका स्टार्टिंग डेट और क्लोजिंग डेट हमने देख लिया, एप्लीकेशन फीस हमने देख ली, पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हो। और ये इंपॉर्टेंट नोट भी है यहाँ पर, इसको रीड कर लेना क्योंकि pdf आपको सेंड कर दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर कितनी पोस्ट है वो भी देख लो। Number of post senior nursing officer की 45 शो कर रखी है यहाँ पर, और मेडिकल सोशल वर्कर की आप यहाँ पर देख सकते हो, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई करेंगे यहाँ पर सीनियर Nursing officer के लिए। क्लियर। बाकी यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन में थोड़ा एक्सपीरियंस भी यहाँ पर आप देख सकते हो, थोड़ा आपका एक्सपीरियंस होना यहाँ पर चाहिए और आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए आपके स्टेट से या फिर आईएनसी से। और अब बात कर लेते हैं एज में रिलैक्सेशन की। तो एज में रिलैक्सेशन देखो, ये सी एस टी वालों को मिलेगा 5 साल का एज में रिलैक्सेशन। और भी यहाँ पर देख सकते हो ओबीसी वालों को 3 साल का और पीडब्ल्यूडी वालों को 10 साल का, पूरा इसमें मेंशन कर रखा है और मिलता ही है आपको एज में रिलैक्सेशन। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो सिलेक्शन का प्रोसीजर आपका यहाँ पर एग्जामिनेशन के थ्रू होने वाला है। तो एग्जाम किस प्रकार से होगा वो देख लो, आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है, ग्रुप बी और सी। तो नंबर ऑफ एमसीक्यूज 100, ड्यूरेशन इसकी रहेगी, जो टाइमिंग रहेगा 100 मिनट का रहेगा, मार्किंग यहाँ पर 100 नंबर की रहेगी, टोटल मार्क्स यहाँ पर 100 का रहेगा। क्लियर। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन यहाँ पर कर लेते हैं। पेपर आपका इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, क्योंकि आपको पता है कि अधिकतर जो एग्जाम होते हैं Nursing officer के वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही होते हैं। और एक नंबर मिलेगा अगर आप सही करके आते हो ना उसका, तो 100 नंबर का पेपर है। नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रहने वाली है 0.25 इस प्रकार की।
Scheme of short list candidate. वो तो देखो आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर ही रखा है, इसकी रिजल्ट वगैरह, एडमिट कार्ड वगैरह सब हम ही आपको बताएंगे। और ये एम्स बिलासपुर ऑफिशियल साइट है, बट देखो फॉर्म कहाँ से आपको अप्लाई करना है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा लाइव। एग्जाम सेंटर कहाँ कहाँ पर रहेंगे, अम्बाला में, बठिंडा में, बिलासपुर में, चंडीगढ़ में, देहरादून में, दिल्ली में, यहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर रहने वाले हैं। और अब बात आती है कि सर अप्लाई कैसे करें, हाउ टू अप्लाई। तो देखो अप्लाई के लिए आपको इस वाली वेबसाइट पर जाना होगा, P G I dot education dot in पर आपको जाना होगा और यहीं से आप अप्लाई कर पाओगे। अभी लाइव आपको मैं दिखाने वाला हूँ, ये कुछ इंस्ट्रक्शंस को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर फॉर्म भरने से पहले ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होना चाहिए। आपका दसवीं का मार्कशीट, बारहवीं का मार्कशीट, नर्सिंग का डिग्री, डिप्लोमा, नर्सिंग का रजिस्ट्रेशन और इसके अलावा आईडी प्रूफ और पासपोर्ट साइज का फोटो, ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए। और पासपोर्ट साइज फोटो में देखो ये कुछ यहाँ पर बोल रखा है इन्होंने, इस प्रकार का होना चाहिए जिसमें आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ शो कर रखी हो। इस प्रकार का पासपोर्ट साइज का फोटो चलेगा। ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आप देख लेना, ये इंस्ट्रक्शन से फोटो को लेकर, क्योंकि ये टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे या फिर MKS Academy पर भी आपको मिल जाएगा, लिंक नीचे दे रखा है दोनों का। अब चलो मैं आपको थोड़ा सा अप्लाई करके दिखा देता हूँ। डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिए सारे के सारे, और इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते हैं। सो हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर आप देख पाओगे P G I education dot in, ठीक है, इस प्रकार का ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो रिक्वायरमेंट के टैब पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे हम क्लिक करते हैं रिक्वायरमेंट के टैब पे, इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। और यहाँ पर नंबर तीन पे आपको देखने को मिल रहा होगा बिलासपुर हिमाचल प्रदेश, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करते हो ये इस प्रकार का ओपन हो जाता है Vacancy का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, ये देखिए। और यहाँ पर तीन लिंक आपको मिलते हैं, एक तो नोटिस का, एक गाइडलाइन का और एक click to online application form. तो अगर आपको फॉर्म अप्लाई करना है तो फिर यहाँ पर क्लिक आपको करना है। तो चलिए यहाँ पर क्लिक हम कर लेते हैं। तो इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये नया पेज ओपन हो गया। और ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आपको देखने को मिलता है, यूजर आईडी, पासवर्ड, ठीक है। तो ये प्रोस्पेक्टस वगैरह, हाउ टू फॉर्म को कैसे फिलअप करें, ठीक है, ये सब आप यहाँ पर देख सकते हो, पूरा यहाँ पर मेंशन है, क्लियर। और ये डेट भी देख लो कि फॉर्म कब से स्टार्ट है, तो फॉर्म ऑलरेडी आपके स्टार्ट है और चार अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है। आपका जो फ्रेंड सर्कल है उनको भी बता देना ताकि गवर्नमेंट जॉब लग जाए उनकी भी। अब यहाँ पर देखो रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ से करना है, यहाँ से भी कर सकते हो, दोनों ऑप्शन है। तो उसके सामने जैसे हमने क्लिक किया ये इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है।
तो अब आपको यहाँ पर क्लोज पे क्लिक करना है। तो क्लोज पे जैसे हमने क्लिक किया, ये पर्सनल डाटा यहाँ पर आ जाता है और नीचे फिर क्लोज का ऑप्शन आता है, या फिर आपको एग्री का ऑप्शन दिखाई देगा, एग्री कर देना है। अब ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो गया। यहाँ आपका नाम, मिडल नेम और लास्ट नेम, सर नेम ये डाल देना है। Have you ever change number, अगर आप नंबर चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको मेंशन करना है और जेंडर आपको यहाँ से मेल और फीमेल जो भी आपका है यहाँ पर आपको, क्योंकि दोनों अप्लाई करेंगे यहाँ पर। और फिर यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर जो चालू है, क्योंकि उस पर अपडेट मिलता रहेगा फिर आपको, ईमेल आईडी, उसके बाद कंफर्म आपको कर देना है। देखो बेसिकली क्या होता है, रजिस्ट्रेशन के लिए ईमेल आईडी और नंबर तो ज़रूरी है, ठीक है। और फिर यहाँ पर जनरेट ओटीपी, तो आपका ओटीपी जनरेट यहाँ पर हो जाएगा और ये I agree पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करते हो ये कैप्चर यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है, थोड़ा सा नीचे, फिर यहाँ पर री वेरीफाई आपको कर देना है। क्लियर? तो इस प्रकार का इंटरफेस हो जाता है और ये फॉर्म पूरा फिलअप होने के बाद आपका मेन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो बस उसमें आपका नाम, पता, एड्रेस, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो मेंशन आपको कर देना है, कोई इशू नहीं है। और इनके बाद अगर हम बात करें ANM की, तो मैं यही कहूँगा जूनियर नर्स और स्टाफ नर्स दोनों के एक साथ Vacancy निकली हुई है यहाँ पर आपके गया बिहार में। तो 25 सितंबर से पहले पहले अप्लाई कर सकते हो। ये लिंक रहा और ये सारा मटेरियल हम आपको MKS Academy पर अवेलेबल करवा देंगे। सो ये एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगा और वैसे इसका लिंक और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, विजिट आप कर सकते हो।